हेलो गाइस, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Tech FC में। दोस्तों पच्चीस हजार रुपए देखा जाए तो ये अमाउंट किसी पर्सन की मंथली इनकम होती है और जब इस पूरी इनकम में से हमें कोई smartphone लेना होता है तो हमें हमारा डिसीजन बहुत सोच समझ कर लेना चाहिए, क्योंकि एक गलत डिसीजन से पूरा का पूरा पैसा बर्बाद हो सकता है। सो अपने लिए एक राइट फोन चूज करने के लिए लगती है अच्छी खासी रिसर्च, और वो रिसर्च का काम तो हम आपके लिए कर ही रहे हैं। सो आपको बस ये वीडियो एंड तक देखना है, क्योंकि इस वीडियो में आपको पांच ऐसे बेस्ट smartphone दिखने वाले हैं जिन्हें आप पच्चीस हजार रुपए के प्राइस पॉइंट पर परचेज कर पाए। तो इस वीडियो में आपको 5g से लेकर gaming और गुड लुकिंग फोन सब कुछ मिलेगा, लेकिन वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। सो गाइस, वीडियो स्टार्ट होगा samsung Galaxy M51 से। दोस्तों लिस्ट कोई भी हो, चाहे वो अस्सी हजार वाली हो या फिर एक लाख, samsung एक ऐसा ब्रांड है जो आपको हर एक बजट रेंज में अपना एक smartphone दे देगा और इसलिए वो इंडियन मार्केट में अभी तक सर्वाइव भी कर रहा है। नहीं तो नोकिया और कार्बन जैसी कंपनी कहाँ गई पता ही नहीं चल रहा। खैर बात करें इस smartphone की तो samsung हमेशा अपने nine six double one processor की वजह से थोड़ा सा डाउन साइड में रहता है, क्योंकि मोस्टली हम फोन में हमेशा जायनस नाइन सिक्स डबल वन ही दिया हुआ है। हालांकि processor बुरा नहीं है, लेकिन आउटडेटेड जरूर हो चुका है। तो इस फोन में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 730G processor मिलेगा। वहीं samsung के डिस्प्ले में तो हमें कोई शिकायत हो ही नहीं सकती और इसलिए इस फोन में 6.7 इंचेस की full HD plus super AMOLED screen दी गई है। और हाँ, इसकी जो बॉडी है वो प्लास्टिक बिल्ड है और इसलिए इसका जो लुक है वो भले ही आपको थोड़ा सा एवरेज लगे, फीचर्स इसके बड़े शानदार है। और वैसे भी फोन का लुक कितना ही अच्छा या फिर एवरेज क्यों ना हो, उसे बैक कवर में तो यूज करना ही पड़ेगा। और वहीं इस फोन में आपको दो अलग अलग वेरिएंट भी दे दिए गए हैं। पहला वेरिएंट है छह जीबी प्लस एक सौ अट्ठाईस जीबी और दूसरा है आठ जीबी प्लस एक सौ अट्ठाईस जीबी। बट आठ प्लस एक सौ अट्ठाईस जीबी वाले वेरिएंट का प्राइस थोड़ा ज्यादा है, लेकिन छह जीबी वाले वेरिएंट का प्राइस आपको मिलेगा बाईस हजार नौ सौ तिरासी रुपए। वहीं बात करें इसके कैमरे की तो इसमें चौसठ मेगापिक्सल प्लस बारह मेगापिक्सल प्लस पांच मेगापिक्सल प्लस पांच मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप बैक में है और फ्रंट में थर्टी टू मेगापिक्सल का कैमरा मिलेगा। इसके कैमरा स्पेसिफिकेशन सुनने में जितने ज्यादा अच्छे लग रहे हैं, इसके कैमरा आउटपुट भी उतने ही बेस्ट है। इसके अलावा इसमें सात हजार एम एच की बैटरी दी गई है जो कि एटलीस्ट दो से तीन दिन तक आराम से चल जाएगी। जितना फोन मेरा यूज होता है उस हिसाब से तो ये इजीली चलेगी, बट चार्जिंग सपोर्ट जस्ट पच्चीस वॉट का दे रखा है, सो इसे चार्ज करने में आपको थोड़ा सा टाइम जरूर लग सकता है। और सात हजार एम एच की बैटरी, इसलिए ये थोड़ा सा फोन भारी भी जरूर होगा। Number four, Vivo V twenty. दोस्तों इस लिस्ट में सबसे अच्छा लुक अगर मुझे किसी फोन का लगा है तो वो यही फोन है। और जब से वीवो के फोन्स ने इंडियन मार्केट में कदम रखा है तब से वीवो उसकी कैमरा क्वालिटी के लिए जाना जाता है। तो बात करें इस smartphone की कैमरा स्पेसिफिकेशन की तो इसमें चौसठ मेगापिक्सल प्लस आठ मेगापिक्सल प्लस दो मेगापिक्सल के ट्रिपल रियर कैमरा दिए हुए हैं और फ्रंट में 44 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर दिया हुआ है। बात करें एम फिफ्टी वन और इसकी कैमरा आउटपुट कंपैरिजन के हिसाब से तो मुझे स्पेशली इसी के फोटोज ज्यादा बेटर लगे हैं, लेकिन ज्यादा डिफरेंस है नहीं। बाकी इसमें भी 6.4 इंचेस की एमोलेड स्क्रीन दी गई और processor तो इसमें क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 720G दिया हुआ है। सो samsung और इसकी वर्किंग gaming में कोई ज्यादा डिफरेंस देखने को मिलेगा नहीं। सो स्क्रीन और processor दोनों ही सेम है, बस स्क्रीन साइज थोड़ा सा डिफरेंट है। लेकिन इस फोन का जो रिफ्रेश रेट है वो 60 हर्ट्ज का ही है। सो gaming में इसका थोड़ा बहुत इशू रहेगा, अदरवाइज बाकी सब ठीक है। सो रही बात इसकी प्राइस की तो एट प्लस वन ट्वेंटी एट वाला जो वेरिएंट है वो है चौबीस हजार नौ सौ नब्बे का। स्टोरेज ज्यादा करनी है तो उसके लिए आपको दो हजार एक्स्ट्रा पे करना होगा। Eight plus two fifty six GB वाला वेरिएंट है ऑलमोस्ट ट्वेंटी सेवन थाउजेंड।
बात आती है इसकी बैटरी बैकअप की, तो इसमें चार हजार एम एच की बैटरी है। तो देखा जाए तो चार हजार एम एच की बैटरी हमें सुनने में थोड़ी कम लगती है, बट देखा जाए तो बैटरी बैकअप इसका भी कम नहीं होता, दिन भर के लिए तो सफिशिएंट होता है। बैटरी कम करने का पॉइंट ऑफ व्यू ये भी हो सकता है कि फोन को गुड लुकिंग और स्लिम बनाए रखना, इसकी बैटरी कम की हो या फिर फोन की कॉस्ट कटिंग की गई, इसका एक मेन रीजन हो सकता है। बट कोई नहीं, इसे चार्ज करने के लिए तैंतीस वॉट का फास्ट चार्जर आपको मिल जाता है। सो कम बैटरी की इतनी कोई प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं रहेगी। Number three, M I ten I. So बात करें smartphone की, तो जहां पिछले दोनों फोन्स में आपको एमोलेड स्क्रीन देखने को मिल रही थी, लेकिन इस फोन में एमोलेड पैनल को ड्रॉप कर आईपीएस एलसीडी पैनल प्रीफर किया गया और इसका मेन रीजन होगा फोन की कॉस्ट कम करना। खैर इस फोन में 6.67 इंच का full H D plus IPS panel मिलेगा, जो कि इसमें जो रिफ्रेश रेट है वो 120 हर्ट्ज का मिलेगा। सो gaming के लिए ये एक अच्छा फीचर माना जाएगा। प्राइमरी कैमरा 108 मेगापिक्सल का है। इसके अलावा इसमें 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा आपको मिलता है। लेकिन फ्रंट कैमरा के स्पेसिफिकेशन बहुत लो कर दिए हैं, क्योंकि इसमें सिर्फ और सिर्फ 16 मेगापिक्सल का कैमरा मिलेगा। खैर कैमरा रिजल्ट, प्राइमरी कैमरा की फोटोज तो बेस्ट है, लेकिन बाकी मैक्रो शॉट्स इसके वीवो से खास नहीं है। सेल्फी भी इसकी ठीक ठाक है, मतलब एवरेज है, इससे ज्यादा कुछ खास एक्सपेक्ट नहीं किया जा सकता। और प्रोसेसर तो इसमें स्नैपड्रैगन 750G लगा हुआ है, जो कि 5G को सपोर्ट करता है। एट लास्ट बैटरी, तो बैटरी जो है वो वीवो से ज्यादा है, क्योंकि इसमें अड़तालीस एमएच की बैटरी है, इसलिए डेढ़ दिन तो चल ही जाएगी अगर मेरे जितना फोन आप यूज करते हैं तो। और ज्यादा यूज करते हैं तो samsung की बैटरी भी आपको कम पड़ जानी। इसे चार्ज करने में तैंतीस वॉट का फास्ट चार्जर सपोर्ट भी मिलेगा। सो बात करें इसकी प्राइस की, तो ये six plus one twenty eight GB वाला वेरिएंट आपको पड़ेगा चौबीस हजार नौ सौ पंचानवे रुपए, जबकि इसका eight plus one twenty eight GB वाला वेरिएंट आपको पच्चीस हजार सात सौ रुपए में मिलेगा। और जैसा कि इनके प्राइस फ्लक्चुएट होते रहते हैं, तो इसलिए वीडियो में इनका करंट प्राइस मैं आपको बता रहा हूँ। हो सकता है वीडियो अपलोड होने तक ये बढ़ जाए या फिर घट जाए। चलिए बढ़ते हैं नंबर टू की तरफ, Realme X7। दोस्तों हाल ही में लॉन्च हुए ये smartphone भी mi की तरह ही एक 5G phone है। बात करें इसके प्रोसेसर की, तो इसमें MediaTek का डायमेंसिटी एट डबल ओ यू लगा हुआ है। सो देखा जाए तो परफॉर्मेंस के मामले में mi और इसमें कोई खास डिफरेंस देखने को मिलेगा नहीं, लेकिन डिस्प्ले में जरूर मिल जाएगा, क्योंकि इस फोन में 6.43 इंच का full H D plus AMOLED display दिया हुआ है, जो कि इसके रिफ्रेश रेट है 120 हर्ट्ज का, और वहीं इसका जो टच सैंपलिंग रेट है 240 हर्ट्ज का दे रखा है। तो देखा जाए तो इन सारी चीजों का कॉम्बिनेशन gaming के लिए एक परफेक्ट डिस्प्ले बनाता है। इसके अलावा इसकी जो रैम और स्टोरेज है वो eight plus one twenty eight GB के हैं। हालांकि बैटरी mi से कम है, क्योंकि इसमें वीवो से थोड़ी सी ज्यादा बैटरी दी गई है forty three hundred ten M H. लेकिन इसका जो चार्जिंग सपोर्ट है वो 50 वॉट का है, जो कि लिस्ट में सबसे ज्यादा है, और जस्ट 18 मिनट में ये आपकी बैटरी को 50% तक चार्ज कर देगा। वहीं बात करें इसके कैमरा स्पेसिफिकेशन की, तो इसमें चौसठ मेगापिक्सल प्लस आठ मेगापिक्सल प्लस टू मेगापिक्सल के ट्रिपल रियर कैमरा दिए हैं, जबकि फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का कैमरा है। तो कैमरा से ज्यादा एक्सपेक्टेशन तो रखना ही मत। और तो और इसका प्राइस भी सबसे कम है, इसका प्राइस सिर्फ और सिर्फ इक्कीस हजार नौ सौ निन्यानवे। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे आज के फाइनल पच्चीस हजार वाले फोन की तरफ, जिसका नाम है Realme X3। दोस्तों बात करें इस फोन की, तो इसमें प्रोसेसर भले ही Qualcomm Snapdragon eight double five plus दे रखा है, लेकिन ये फोन रहेगा फोर जी। परफॉर्मेंस इसकी भले ही mi से बेस्ट हो, बट 5G को सपोर्ट करेगा नहीं, और फोर जी फोन में gaming के लिए ये बेस्ट है। इसके अलावा इस फोन में आपको 6.57 इंच के फुल एच डी प्लस स्क्रीन तो है, लेकिन mi के जैसे इसमें भी डिस्प्ले एमोलेड की जगह आईपीएस पैनल के साथ। इसमें भी mi की तरह 120 ट्वेंटी का रिफ्रेश रेट है। इसके फोन में लिक्विड कूलिंग भी दी गई, सो ये फोन आसानी से गर्म नहीं होने वाला। तो प्रोसेसर हीटिंग की वजह से आपको अपना कोई भी गेम बीच में छोड़ने की कोई जरूरत नहीं। बात कर लेते हैं कैमरे की, तो sixty four plus twelve plus eight plus two का क्वाड कैमरा सेटअप बैक में, फ्रंट में आपको मिलेगा सिक्सटीन प्लस एट मेगापिक्सल का dual selfie camera. Camera output तो इसके बेस्ट ही है। अब नजर डालते हैं इसके बैटरी बैकअप की, तो इसमें बयालीस सौ एमएच की बैटरी दी गई जो कि तीस वॉट के चार्जिंग सपोर्ट के साथ आई। रैम और स्टोरेज की बात करें तो आठ जीबी की रैम और एक सौ अट्ठाईस जीबी का इंटरनल स्टोरेज इसमें मिलेगा। फ्लिपकार्ट पर जो करंट प्राइस है इसका वो है चौबीस हजार नौ सौ नब्बे। तो देखा जाए तो ये फोन बेस्ट है। तो दोस्तों बात कर लेते हैं फाइनल कंक्लूजन की, तो इस लिस्ट में सारे फोन अच्छे हैं और तो और हर एक पर्सन की नीड के अकॉर्डिंग इसमें फोन। फॉर एग्जाम्पल बड़ी बैटरी चाहिए तो samsung, 5g चाहिए तो mi और रियलमी, गुड लुकिंग चाहिए तो वीवो और एट लास्ट आपको गेमिंग फोन चाहिए तो रियलमी एक्स थ्री आपके लिए अवेलेबल। अब डिपेंड करता है कि आप चाहते क्या। फिर आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, मैं मिलूंगा अगली वीडियो में, लेकिन उससे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, खूब सारा दिल से शेयर कर दीजिए और चैनल पर अगर पहली बार विजिट किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नोटिफिकेशन बेल आइकन के साथ में।